PCS current news programme में आपका स्वागत है। PCS current news में चर्चा का विषय है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा का अनावरण। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 8 सितंबर 2022 को नई दिल्ली में इंडिया गेट के समीप नेताजी सुभाष चंद्र बोस की भव्य प्रतिमा का अनावरण करेंगे। काले रंग के ग्रेनाइट पत्थर से निर्मित 28 फुट ऊंची और 65 मीट्रिक टन वजनी यह प्रतिमा इंडिया गेट के समीप एक छतरी के नीचे स्थापित की जाएगी। इस प्रतिमा को 280 मीट्रिक टन वजन वाले विशाल ग्रेनाइट पत्थर पर उकेरा गया है। इस प्रतिमा को पारंपरिक तकनीकों और आधुनिक औजारों का उपयोग करके पूरी तरह हाथों से बनाया गया है। ग्रेनाइट के इस अखंड पत्थर को तेलंगाना के खम्मम से 1665 किलोमीटर दूर से नई दिल्ली तक लाया गया था। श्री अरुण योगीराज के नेतृत्व में मूर्तिकारों के एक दल ने यह प्रतिमा तैयार की है। प्रतिमा का अनावरण आजाद हिंद फौज के पारंपरिक गीत कदम कदम बढ़ाए जा की धुन के साथ होगा। अब जान लेते हैं सुभाष चंद्र बोस के बारे में। उनका जन्म 23 जनवरी 1897 को उड़ीसा, ओडिशा के कटक शहर में हुआ था। वर्ष 1919 में उन्होंने भारतीय सिविल सेवा यानी आईसीएस की परीक्षा पास की थी। हालांकि बाद में बोस ने इस्तीफा दे दिया। वह विवेकानंद की शिक्षाओं से अत्यधिक प्रभावित थे और उन्हें अपना आध्यात्मिक गुरु मानते थे। उनके राजनीतिक गुरु चितरंजन दास थे। वर्ष 1921 में बोस ने चितरंजन दास की स्वराज पार्टी द्वारा प्रकाशित समाचार पत्र फॉरवर्ड के संपादन का कार्यभार संभाला। बोस वर्ष 1938 में हरिपुरा में कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित हुए। उन्होंने एक नई पार्टी फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। वह जुलाई 1943 में जर्मनी से जापान नियंत्रित सिंगापुर पहुंचे। वहां से उन्होंने अपना प्रसिद्ध नारा दिल्ली चलो जारी किया और 21 अक्टूबर 1943 को आज़ाद हिंद सरकार तथा भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन पहली बार मोहन सिंह और जापानी मेजर इविची फुजिवारा के नेतृत्व में किया गया था। इसमें मलायन वर्तमान मलेशिया अभियान के दौरान सिंगापुर में जापान द्वारा कैद किए गए ब्रिटिश भारतीय सेना के युद्ध बंदियों को शामिल किया गया था।